वेलकम टू आरास क्लास आती हो, मैं कॉसल सिंग अडवोकेट आपका हार्द एक स्वागत करता हूँ अपने यूटूब चैनल पे साधी हो देखी आज हम पढ़ेंगे CRPC की धारा 151 आपने बहुत देखा हुआ, आसपास देखा हुआ, जगड़े हो जाते हैं तो अकसर पुलिस उठाके ले जाती है और 151 में उसका चालान कर देती है जियां साती उसी के बारे में जानेंगे हम के पुलिस क्यों उठा के ले जाती है और इसमें बारंटी की आवश्रक्ता होती है के नहीं होती है पुलिस में क्या क्या अधिकार दिये हुए हैं पुलिस को इसमें 151 में जो की डारेक्ट उठा के बंद कर देती है 151 में चालान कर देती है पुलिस क्या क्या अधिकार हैं पुलिस को और नागरिक क्या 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 अधिकार है सजा क्या है इसमें जमानत इसमें कैसे मिलती है और 151 के साथ साथ और कौन सी धाराएं भी लगाई जा सकती है जिनका कि पुलिस को पूरा अधिकार होता है और 151 में ही चालान क्यों किया जाता है साथी ये भी बहुत से साथियों के दमाग में चलता हुगा कि लडाई हुई छोटी सी और पुलिस ने 151 में उठा के चालान कर दिये तो पुलिस ज़्यादा तर 151 में चालान क्यों करती है साथीयो इसी बारे में जानेंगे हम आज की वीडियो में तो जो भी भाई बेन मेरे चैनल पे नए आए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें और बीडियो को लाइक जरूर कर दें क्योंकि बीडियो बहुत ही अच्छी होने वाली है चलिए देखते हैं आज की किलास और देखते हैं धारा 151 CRPC क्या कहती है चलिए लेस गो साथीयो चलिए साथीयो श्टार करते हैं आज का सहसन 151 CRPC देखिए CRPC 151 थोड़ा पर्चे देखते हैं 1973 की आपरादिक प्रिकरिया सहीता पुलिस को ब्यापक अधिकार प्रदान करती है देखिए इसका नाम क्या है 1973 की आपरादिक प्रिकरिया सहीता यानि 1973 आपरादिक प्रिकरिया सहीता इसका पूरा नाम है पुलिस को ब्यापक अधिकार प्रदान करती है देखिए यानि पुलिस को ये अधिकार प्रदान करती है पुलिस के पास जाच, गरफतारी, तलासी, आधी की सक्तिया है बैसे तो पुलिस के पास सक्तियां बहुत सारी होती हैं लेकिन अगर इस धारा के एकॉर्डिंग बात की जाए तो गरफतारी, तलासी और जाच आदी की सक्तियां है साथी हो आगे देखते हैं क्या कह रहा है आगे कह रहा है सहिता अपरादों के लिए दन्नात्मक और निवारक उपाय पिरदान करती है हालंकि यह है निवारक उपायों को दो सीरसकों के अंतरगत वर्गिकरत करती है चलिए देखते हैं कौन से कौन से हैं वो दो सीर सक चलिए देखिए साती है देखिए मजिस्ट्रेयल कारवाई सहिता के अध्याय आठ और दस और ग्यारे साती हो ये दे रखाए Magistral कारवाई सहिता के अध्याए 8 में और 10 में और पुलिस कारवाई 11 में देखे समझेगा आगे देखते हैं और आपको सारी बाते समझ में आ जाएंगी एक एक करके with definition, with ruling आपको बताया जाएगा तो कहीं नहीं जाएगा पूरा देखेगा और पूरे सैसन में बने रही हैं चलिए देखिए, आगे आ जाते हैं आगे अगे अगर बात की जाए देखिए सातियो, चलिए हो गया ये, देखिए मस्टेट के पास अर्थ नयाएक क्वैसी जोडीसियर और अर्थ कारकारी क्वैसी एग्जिक्रीटिव सकतियां हैं, जबकि पुलिस की सकतियां विस्ट दूरूप से कारकारी हैं संगे कॉग्निजेबिल अपरादों, सहीता की धारा 149, 151 को रोकने के लिए पुलिस के पास ब्यापक अधिकार हैं, यानि आप समझे नहीं समझे, देखिए, इसका कहने का मतलब यह है, कि पुलिस जो है 151 में चालान करती है, तो पुलिस 151 में चालान क्यों करती है पुलिस 151 में चालान इसलिए करती है कि जो संगे अपराद होते हैं यानि कॉग्निजेबिल ओफेंस होते हैं उन्हें रोकने के लिए पुलिस 151 में चालन करती है देखी आगे देखते हैं और सारी बाते आपको समझ में आ जाएंगी कि क्या-क्या इसमें प्रिकरिया है, क्या दे रखा है, क्या इसमें रूल रेगुलिसन है देखिए, वे ऐसे अपरादों के लिए बिना किसी बारंट के अपरादी को ग्रफतार कर सकते हैं धारा 149 पुलिस को ऐसे अपरादों को रोकने में सक्षम बनाती है यानि धारा 149 कहती है, कि उन्हें ऐसा लग रहा है कि ये संगे अपराद होने बाला है यहाँ पे कोई या फिर संगे अपराद हो जाएगा, यानि कॉगनेजिबिल ओफेंस यहाँ पे हो जाएगा तो उसे रोकने के लिए 149 की कारवाई करती है, फिर 151 में उन्हें चालान काटके मजिस्टेट के सामने पेस किया जाता है वो क्या क्या कारवाई है, कितने समय है, क्या प्रिकरिया है, इसकी चली आगे देखते हैं, देखिए देखिए आगे ही आ जाता है, यदि पुलिस को इस तरह के अपराद करने की योजना के बारे में जानकारी मिलती है, जैसा कि अभी हमने उपर का, यानि संगे अपराद, यानि कोगनेजेबिल ओफेंस करने की जानकारी मिलती है, तो उन्हें ऐसी सूचना अपने वरिष्ट सुपिरियर अधकारी या किसी अनधकारियों को देनी होती है, जो कि धारा 150 के अंतरगत आती है, यानि उन्हें ऐसा लग रहा है कि यहां पे कोई बड़ी गटना गटित हो सकती है, तो वो अपने वरिष्ट अधकारी को सूचना देंगे, वो धारा 150 में वरिष्ट किया गय आए, यानि धारा 150 के अनुचार अपने बरिष्ट अधकारी को सूचना देंगे, आगे देखते हैं, उसके बाद यदि वे अपरादों को रोक नहीं सकते हैं, तो वे उन अपरादियों को गिरफतार कर लेते हैं, जो उनकी योजना बना रहे थे, किस की योजना? संगे या पराद की योजना, यानि कोगनेसिबल ओफिन्स की युजना, यानि किसी गंबीर घटना, घटित करने की योजना बना रहे थे, उनकी योजना बना रहे थे, धारा 151, इस धारा के तैट हिरासत की अधिक्त्म अब्दी केवल 24 गंटे है, जब तक कि किसी अन्य धारा या कानून में हिरासत की आवश्रक्ता है या प्राधिकरत ओथ्राइज नहीं किया जाता CRPC की धारा 151 के तहित प्राबधान देखिए क्या-क्या प्राबधान है 151 में चालान होता है तो प्राबधान है प्राबधान है प्राबधान के अनुसार अगर प्राबधा चलता है कि कुछ ब्यक्ति इस तरह के अपराध करने की योजना बना रहे है तो उन्हें बारंट या मजिस्ट्रेट के आदिस के बिना गरफतार किया जा सकता है जैसा कि हमने कहा उपर यहां ऐसे अप्राबधों की आसंका या ज्यान अनिवार है लेकि अगर उन्हें ऐसा लग रहा है कि यहां पे कोई गंबीर गटना गटित हो जाएगी तो पुलिस जो है 151 के तहद उन्हें गरफतार कर लेती है इसमें किसी के वारंट की आवशकता नहीं होती है वारंट के बिना गरफतार कर सकती है और चौविस घंटे के अंदर 24 घंटे के अंदर हिरासत में नहीं रखना चाहिए प्रिकरिया क्या क्या कर नहीं होंगी चली आगे देखते हैं यदि कोई प्राबदान कानूनिया मजिस्टेट का आदेस अधिकरत करता है तो यह अवदी बढ़ सकती है पुलिस के पास ऐसी गिरफतार लोगों को जमानत पर छोडने का अधिकार नहीं है यानि अगर 151 में हमारा चालान पुलिस करदेती है तो 24 घंटे के अंदर पुलिस को किसी नयायक मज़र्षिट के सामने हमें पेस करना होगा पेस करना होगा इसी 24 गंटे में उन्हें मेडिकल भी कराना होगा जो की सरकारी होस्पिटल में होगा इसी 24 गंटे में अगर और भी कोई गंबीर विमारी तो वो चेक अप कराना होगा इसी 24 घंटे में सारी जो प्रिक्रिया 151 के तहट की जाती है वो उन्हें पूरी करनी होंगी और मजिस्टेट के सामने हमें पेस करना होगा पुलिस को ये अधिकार नहीं है कि वो 151 में चालान करके डारेक्ट छोड़ दिया जाए पुलिस को 151 में चालान करके उनके अधिकार खतम हो जाते हैं छोड़ने के ठीक है साती हो चलिए आगे देखते हैं आगे क्या होना है देखिए देखिए आगे आजाते हैं ये ऐसे गरफतारी को बिना बारंट के गरफतार की सभी प्रक्रियाँ से गजरना पड़ता है यानि जैसा कि हमने कहा सभी प्रक्रियाँ को गजरना पड़ता है और उन्हें गरफतारी के जो सारे आधार हैं किन कारों से गरफतार करके लाई है पुलिस वो सारे आधार वहाँ पे उसे बताने होंगे चलिए साथिया Example द्वारा समझते हैं अब एक छोटा सा एक Example ले लेते हैं Example के द्वारा समझते हैं आपके अच्छी समझ में आएगा साथिया देखिए माल लीजिए कि A, B और C, A, X के घर पर मिलके चोरी की योजना बना रहे हैं यानि A, B और C, A X के घर यानि ये X अलग है कितने जने हैं इसमें चार जने A, B, C और A ये चारों मिलकर X के घर पर चोरी की योजना बना रहे हैं Z एक पुलिस अधकारी है X के घर चोरी की योजना बना रहे हैं Z एक पुलिस अधकारी है इस योजना के बारे में पता चलता है किसको? Z को जो की पुलिस अधकारी है पता चलता है वह अपने अधिनस्त वाई को अपराद रोकने के लिए सूचित करता है वाई ने निसकर से निकाला है कि वह केवल अपरादियों को गरफतार करके ही चोरी होने से रोक सकता है why और प्रुक्त अपरादियंगों गरफतार कर सकता है साथियो यानी क्या हुआ उसने सूचना दी z को के चोरी होने वाली तो z क्या करेगा सूचना देगा अपने भाई को अधीनस्त को भाई को सूचना देगा रोकने के लिए उसे सूचित करेगा अगर नहीं रुकते हैं वो तो 151 में चालान कर सकता है यानि 151 में चालान कर सकता है बिना बारेंट के साथी चलो आगे देखते हैं आगे क्या है इसमें देखिए आगे है आपका आगे दे रखा है आपका इसमें साती हो देखिए चलिए थोड़ा बड़ा कर लेते हैं देखिए आगे दे रखा है इसमें साती हो धारा 151 के तहट गरफतारी की सर्ते हैं यानि कौनसी कौनसी सर्ते होने चाहिए धारा के तहट गरफतारी की निम्लिकित सर्ते हैं गिरफतार किये जाने वाले बैक्ति को योजना में आवस सामिल होना चाहिए ऐसा नहीं है कि A और B में लड़ाई हो रही हो और C नाम का बैक्ति यहां से जा रहा हो रास्ते में और उठा के C को बंद करती है कि A और B में लड़ाई हो रही है चलो C को बंद कर देते हैं ऐसा न पराद को रोक सकने में उसे सहयोग या साहता मिलेगी साथियो अगर उसे लग रहा है कि बिना गरफतार किये हुए काम नहीं चलेगा तो पुलिस गरफतार कर सकती साथियो आगे देखते हैं देखे साथियो आगे देखते हैं धारा 151 की बैदता देखे दारा 151 की क्या क्या चलिए देखिए देखते हैं थोड़ा उपर करते हैं से हाँ जी अब देखते हैं निवारक उपायाओं की अवधारणा विवाद का विशा है क्योंकि निवारक उपायाओं की आड़ में पुलिस द्वारा अपने सक्तियों का दुर्पयों करने की गटना है अकसर रिपोर्ट की जाती है देखिए बहुत सी जगह ऐसा होता है कि पुलिस जो है 151 में पकड़ के ले जाती है यानि कोई बैसे ही अगर कोई घटना पाई जाती है तो पकड़ के ले जाती है और 151 में चलन करके बेज देती है ये भी रिपोर्ट अक्सर पाई जाती है राश्ट्रे पुलिस इनसे ग्रफतारियों पर कुल खर्चा 43.2% खर्च किया गया है यानि जो वेवजा की पुलिस जो ग्रफतारिय करती है 43.2% का खर्च किया जाता है इन पर खर्च तो होगा यह होगा वाई सारी जो प्रिक्रियां जो पूरी करने होती है जैसा कि हमने अभी उपर देखा साती हैं धारा 151 की सम्मेदानिक बैता को चिनोती देने के लिए भारत के सर्वों चिनाले के समक्ष क्या याचकाई दाएर की जाती है यानि 151 में जो पुलिस बेटो के चालान करके बेश देती है, भारत के सर्वों चिनाले के समख्च क्या आज का दायर हो चुकी है इसमें पर उनमें कारवाई चल रही है इसलिए पुलिस मंच चाहे जिसी को भी 190 चालान करके नहीं बेश सकती उनको सारी चीजों की जानकारी भी होना आवश्यक है साथियों साथियों आज की क्लास कैसी लगी ये कमेंट बॉक्स में आप मुझे जरूर बताईएगा और जो भी कुश्चन पूटाप करना है वो कमेंट बॉक्स में जरूर पूचेगा वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लिस लाइक का बटन क्लिक करके जरूर जाएगा आगे एक न